Hello guys, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Shri Bhragu herbals. मेरा नाम है निखिल यादव। देख कैसे ही है मेरी जनता जनार्दन, सब लोग ठीक होंगे दोस्तों। आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब मेरे को काफ़ी हद तक मोटिवेट करता है, तो जितना मोटिवेट मैं रहूँगा उतने ही अच्छे मैं आपको व्लॉग्स ला के दूँगा। सो दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने आप फैमिली और फ्रेंड्स को बताइए। आ, उनके भी अगर आपको कोई भी दिक्कत हो, उनको भी अगर कोई प्रॉब्लम हो किसी भी चीज़ का, आप लंबे समय तक अगर भी परेशान है किसी भी बीमारी से, तो प्लीज़ एक बार एटलीस्ट वंस आप मेरे से कांटेक्ट करिए। जितना मैं आप कोशिश करूँगा आपकी हेल्प करने का, और हो सकता है विद द गॉड ग्रेस उसका क्योर भी मिल जाए, क्योंकि आयुर्वेदिक में चमत्कार औषधियाँ हैं दोस्तों। बहुत सारी ऐसी औषधियाँ हैं जिनके बारे में हम नहीं जानते हैं और बहुत हर जगह अवेलेबल है। कभी कभार ऐसा होता है कि आपके एरिया में रहता है, आप उस बारे में नहीं जानते और उसको यूज़ करते हैं तो आपको जटिल से जटिल रोगों में फ़ायदा करता ही है। तो उस बारे में भी मैं आप मेरे से कभी पूछ सकते हैं और उन छोटी-छोटी औषधियों को भी मैं आने वाले व्लॉग्स में कवर करूंगा, जिससे आपको एक नॉलेज प्रोवाइड हो। आप कहीं पे भी जाएं तो अगर उस चीज़ को देख सकते हैं, रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं और उसको अपने साथ रख सकते हैं। मेरा मोटिव यही है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी पहुंचाना, एक छोटे से छोटे चीज़ की बड़े से बड़े चीज़ से लेकर। तो आयुर्वेदिक के चमत्कार औषधि हैं दोस्तों, ज़ीरो परसेंट साइड इफेक्ट्स हैं, पर आप उनको अच्छे से लेंगे तो, और टाइम कंज्यूमिंग होता है, यानी नब्बे दिन का टाइम आपको किसी भी बीमारी में देना ही है, जिससे उसके लाभ आपको अच्छे से मिले। सो दोस्तों, आज का ब्लॉग फोकस है श्रृंग्यादि चूर्ण के ऊपर। श्रृंग्यादि चूर्ण जैसे आप पिक्स में देख रहे हैं दोस्तों, ये श्वास कास का लिए रहता है। श्रृंग्यादि चूर्ण श्वास के लिए रहता है, यानी अस्थमा से रिलेटेड जितनी बीमारियां हैं और आपके लंग्स से रिलेटेड, यानी आपके फेफड़ों से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स अगर आपको हो रही हैं, तो श्रृंगादि चूर्ण का निर्माण किया गया है आयुर्वेदिक में। और ये क्लासिकल कॉम्पोजिशन है, तो इसके अचूक फ़ायदे हैं, यानी अचूक अचूक निशाना है इसका, किसी भी श्वास कास में आप इसको ले सकते हैं। आज हम बात करेंगे श्रृंगादि चूर्ण के घटक के बारे में, इसके उपयोग के बारे में और इसके कंजम्पशन के बारे में। यानी तीन स्टेज में आपको बताता हूँ, तीन मैं आपको सेगमेंट में बताता हूँ कि इसका घटक, उपयोग और कंजम्पशन। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में, यानी श्रृंगादि चूर्ण जो है वो क्या उपयोग में आता है। दोस्तों, में सबसे पहला आता है श्वास कास का प्रॉब्लम। श्वास कास यानी आप लंग्स में आपको जो भी प्रॉब्लम है, लंग्स में आपके इन्फेक्शन है, लंग्स में आपके फेफड़ों में कोई भी डिस्टर्बेंस हो रहा है, या आपको श्वास लेने में दिक्कत है, यानी आपका जो ब्रीदिंग है वो अच्छे से नहीं हो रहा है, आपका ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है। ऑक्सीजन लेवल आजकल बहुत सारे फैक्टर हुए थे अपने साथ, ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा था, तो उस चीज़ को भी ये रिकवर करने में काफ़ी अच्छा काम करता है दोस्तों।
और सबसे अच्छा इसका उपयोग है आपका अस्थमा। अस्थमा के दोस्तों मैंने बहुत सारे ब्लॉग बना चुके हैं और हर एक कॉम्बिनेशन के बारे में बताया मैंने कि इसमें अस्थमा भी काम करता है, पर हर एक की बॉडी अलग होती है दोस्तों। डिफरेंट बॉडीज़ पे डिफरेंट कॉम्बिनेशंस काम करती हैं। हर एक बॉडी का अलग अलग तासीर होता है, यानी अलग अलग उसका बेस रहता है हर एक बॉडी का, तो उसके बेस के हिसाब से ही अलग अलग कॉम्बिनेशंस का निर्माण किया जाता है। तो श्रृंगादी चूर्ण दोस्तों आपकी श्वास कास, आपके लंग्स में इन्फेक्शन और अस्थमा में काफ़ी अच्छा काम करता है। ये तीन इसके टॉप मोस्ट मेरे को बेनिफिट्स लगे जो मैंने आपको व्लॉग्स में कवर किया। अब बात करते हैं दोस्तों इसके घटक के बारे में, ये क्या यानी इसमें घटक क्या क्या है, ये किन चीज़ों से बनाया जाता है। सो दोस्तों इसमें सबसे पहले डलता है कागड़ा सिंगी। कागड़ा सिंगी दोस्तों एक ये हर्ब है, जैसा आप देख रहे हैं कागड़ा सिंगी। अगर सिंगी के बारे में बात करें तो सिंगी का मतलब होता है सींग, जिसे हम हॉर्न कहते हैं, यानी सींग को इंग्लिश में हॉर्न कहा जाता है। तो ये डलता है कागड़ा सिंगी, ये हर्ब होती है, ये सींगों जैसी दिखती है, इसलिए इसका नाम कागड़ा सिंगी पड़ा गया है। और जो आपके गले में, आपके फेफड़ों के लिए काफ़ी अच्छा है। दूसरा इसमें डलता है अतीस। अतीस ये पावरफुल हर्ब है दोस्तों और कॉस्टली भी है, थोड़ा कॉस्टली हर्ब आता है ये अतीस। अतीस आप इसमें डाल डलता है। दूसरा डलता है सौंठ, काली मिर्च, पीपल, हर, हरड़ यानी बहेड़ा, आंवला, बड़ी कटेली फल, ये बड़ी कटेली फल आप देख रहे हैं दोस्तों, ये डलता है। भारंगी डलती है, भारंगी छाल आती है दोस्तों, जड़ भी आती है, ये डलता है। पुष्कर मूल डलता है, सेंधा नमक डलता है, समुद्र नमक डलता है, काला काला नमक डलता है, विड़ नमक डलता है, सांभर नमक डलता है और जवाखार डलता है। यानी इसमें आपके पांचों नमक, यानी छः, जितने भी छः नमक हैं वो सभी डलते हैं। घटक मैं आपको दोबारा बता देता हूँ दोस्तों, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इसमें सबसे बड़ा डलता है कागड़ा सिंगी, कागड़ा सिंगी डलता है, अतीस डलता है, सौंठ डलता है, काली मिर्च, पीपल, हरड़, बहेड़ा, आंवला, बड़ी कटेली फल, भारंगी, पुष्कर, पुष्कर मूल यानी सेंधा नमक, समुद्र नमक, काला नमक, विड़ नमक, सांभर नमक और जवाखार।
और जो भी मैंने आपको घटक के नाम लिए, जितने भी मैंने आपको घटक बताया, वो सभी मेरे पास अवेलेबल हैं। सबसे अच्छी बात मेरे साथ ये है दोस्तों कि मैं व्लॉग्स उनको ही बता, बताता हूँ जो रॉ मटेरियल मेरे पास अवेलेबल है, जिससे आपको कहीं भटकने की ज़रूरत ना पड़े, आप परेशान ना हो कि ये मेरे पास नहीं है या मेरे को नहीं मिल रहा है। मैं उन्हीं व्लॉग्स को फोकस करता हूँ, उन्हीं मेडिसिन को फोकस करता हूँ जिनके रॉ मटेरियल मेरे पास ऑलरेडी अवेलेबल हैं। और इनकी वजह से ही आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको कहीं परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप घर पे बनाना चाहें तो इसको बिल्कुल बेहिचक घर पे बना सकते हैं हंड्रेड परसेंट प्योरिटी के साथ। इनका रॉ मटेरियल जितने भी मैंने बताया आपको, छः के छः नमक और कागड़ा सिंगी, हरबेड़ा, आंवला, सौंठ, काली मिर्च, पीपल, ये सभी मेरे पास अवेलेबल है। विथ ए वन क्वालिटी, आपको क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं मिलेगा। तो अगर आप चाहते हैं तो इसको घर पे बना सकते हैं। रॉ मटेरियल मेरे पास अवेलेबल है और परचेज़ करने का डिस्क्रिप्शन में नंबर है, व्हाट्सएप आप करिए, सारा प्रोसेस आपको व्हाट्सएप पे बता दिया जाता है। सो, दोस्तों मैंने आपको इसके उपयोग बताया, इसका घटक बताया। अब मैं बताता हूँ इसके कंजम्पशन, यानी इसको अगर आपको लेना है, अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो आप इसको कैसे उपयोग करें। दोस्तों सिंपल है, इसको ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं करना है। आपको इसको सिंपल पानी से लेना है, यानी ना गुनगुना पानी ना ठंडा पानी, जो रूम टेम्परेचर पे वाटर रहता है, यानी नॉर्मल पानी लेना है आपको, और आधा चम्मच लेना है। हाफ टी स्पून का इसलिए कहता हूँ दोस्तों क्योंकि जो भी कॉम्पोजिशंस होते हैं आप उसको अगर लिमिटेड क्वांटिटी में लेंगे आपको वो रिजल्ट देगा, टाइम लेगा पर आपको रिजल्ट अच्छे मिलेगा, उसके साइड इफेक्ट्स आपको नहीं होंगे। साइड इफेक्ट्स हर चीज़ का है दोस्तों, आयुर्वेदिक में भी साइड इफेक्ट्स है, बट अनलेस अनटिल अगर आपको उसकी क्वांटिटी और उसके समय के बारे में मालूम है तो उसके साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। तो आप इसको ले सकते हैं, बेझिझक लीजिए। आधा आधा चम्मच सुबह शाम खाना खाने के बाद पानी से, सादा पानी से अगर आप लेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। सो दोस्तों ये छोटा सा व्लॉग श्रृंग्यादि चूर्ण के ऊपर। श्रृंग्यादि चूर्ण काफ़ी अच्छा आता है दोस्तों, हर कंपनी का बनाती है। अब बाय चांस अगर आपको नहीं मिलता है तो आप मेरे पास रॉ मटेरियल है, आप मेरे से परचेस करके घर पे बना सकते हैं। कैसे बनाना है, इसकी विधि क्या है, ये सब मैं आपको व्हाट्सएप पे बता सकता हूँ। अगर आप चाहें कि सभी को बताना है तो आप नीचे कमेंट्स करिए, मैं इसका सेपरेट ब्लॉग जरूर बनाऊँगा। सो दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम्स है, कोई भी आपको परेशानी है, किसी भी चीज़ के बारे में आपको डिफ़िकल्टी है, डाउट है, तो आप मेरे से डायरेक्ट पूछ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है। और कोई भी चीज़ आपको परचेस करना है तो आप मेरे से बेहिचक बात करिए, मैं आपको सभी चीज़ों के बारे में बताऊंगा। So that's all for today guys. I hope you guys like video. Please subscribe to my channel, share my channel with your family friends. तब तक के लिए बाय।